हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो आप लोग से मैं हिंदी लैंग्वेज का टेस्ट लूंगा, special UP B.Ed entrance exam 2023 के लिए। फ्रेंड्स, इस टेस्ट में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे 25। अगर आप लोग 25 में से 10 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी हिंदी लैंग्वेज की तैयारी अच्छी है। इन क्लासेस की अगर आपको फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप लोग हमारे Telegram Channel से ज्वाइन हो सकते हैं। Telegram Channel का नाम है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Telegram Channel की लिंक मिल जाएगी। ओके, पिछली क्लासेस को भी आप लोग जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में UP B.Ed entrance exam 2023 के नाम से एक अलग से प्लेलिस्ट होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। डेली सुबह 9 बजे आपकी सामान्य ज्ञान की क्लास होती है, 1:30 बजे आपकी हिंदी लैंग्वेज की क्लास होती है, 6:30 बजे आपकी सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्लास होती है, ठीक है। तो चलिए भाई क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, प्रसून का पर्यायवाची इसमें आपको बताना है। जवाब देंगे सब लोग। प्रसून का पर्यायवाची क्या है? वृक्ष या चंद्रमा या पुष्प या अग्नि। 51 यानी कि फर्स्ट क्वेश्चंस का राइट आंसर क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो प्रसून पर्यायवाची है पुष्प का। किसका पर्यायवाची है? पुष्प का। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न का जवाब देंगे सभी लोग। छाती पर सांप लोटना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? छाती पर सांप लोटना मुहावरे का अर्थ क्या है? और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे और शेयर भी कर देंगे ताकि और सारे लोग जो हैं जुड़ सकें, वो भी अपनी बेहतरीन प्रिपरेशन कर सकें। और इसका जो फॉर्म है फरवरी के फर्स्ट वीक में जो है जारी कर दिया जाएगा। तो छाती पर सांप लोटना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है ईर्ष्या करना, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, लज्जित होना निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ है? लज्जित होना जो है निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ है ये आपको बताना है। और भी अगर आप लोगों को B.Ed entrance exam 2023 के जो है डिटेल में वीडियो देखनी है तो इसका फॉर्म कब आएगा, सिलेबस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, सारी जानकारियाँ उस वीडियो में दिया हूँ मैं, जाके प्लेलिस्ट में आप लोग चेक कर सकते हैं। 2-3 वीडियोस बनी हैं। तो लज्जित होना निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ है? ये जो है आंख ऊपर ना उठना, ठीक है, लज्जित हो जाते हैं तभी। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कहाँ राजा भोज, प्रश्न क्या है, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, लोकभक्ति का सही अर्थ क्या है? कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, लोकभक्ति का सही अर्थ क्या है? बड़े लोगों के साथ छोटे लोगों की बराबरी नहीं हो सकती है, ठीक है, इसका सही अर्थ यही है। कहाँ राज कहाँ गंगू तेली, ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, आकाश से बातें करना लोकभक्ति का सही अर्थ क्या है? बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है। आकाश से बातें करना लोकभक्ति का सही अर्थ क्या है ये आपको बताना है। 55 का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
आकाश से बातें करना लोकभक्ति का सही अर्थ है अभिमान करना। क्या है? अभिमान करना। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, दो डॉट डॉट के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहते हैं। शब्दों के मेल से या पदों के मेल से या वर्णों के मेल से या वाक्यों के मेल से किसको संधि कहते हैं, ये आपको बताना है। 56 का जवाब देने का प्रयास करेंगे और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। जब भी आप लोग मेरी वीडियो देखा करें तो आप लोग अपने पास पेन कॉपी ज़रूर से ज़रूर रखा करें। जिन क्वेश्चन में स्टार लगा दूं उस क्वेश्चन को आप लोग नोट जरूर कर लिया करें। तो दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। तो यहाँ पे आपका वर्ण आ जाएगा, ठीक है, वर्णों। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए समास कहते हैं किसे? समास किसे कहते हैं? इन दोनों क्वेश्चन को नोट करिएगा, 56 एंड 57। तो समास कहते हैं दो पदों के मेल को, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसमें बताइए कौन सा रस है। अभी तो मुकुट बांधा था माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी ना थे लाज के बोल, खिले भी ना चुंबन शून्य कपोल, हाय रुक गया यही संसार, बना सिंदूर अंगार, किस रस का उदाहरण है? बताइए किस रस का उदाहरण है ये? 58 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो ये जो है करुण रस का जो है उदाहरण है। यहाँ पे शोक की बात की जा रही है तो ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है? शोक होता है, ठीक है। चलिए स्थायी भाव आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। नॉर्मल क्वेश्चन पूछ लिया जाता है स्थायी भाव, ठीक है। प्रत्यय का प्रयोग होता है कहाँ? शब्द के आदि में या शब्द के मध्य में या शब्द के अंत में या आदि और अंत दोनों में। ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। अब इनमें से आप लोग बताइए प्रत्यय का प्रयोग होता है किन में? तो प्रत्यय का प्रयोग होता है शब्दों के अंत में, ठीक है। और उपसर्ग का प्रयोग शब्द के आदि में यानी कि प्रारंभ में होता है। तो सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए भाषा की सबसे छोटी इकाई बताइए, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? और जितने भी लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। इस बार 2022 में बहुत सारे स्टूडेंट हमारे चैनल से पढ़कर गवर्नमेंट कॉलेज में अपना एडमिशन लिए हैं, तो आप लोग भी एक विश्वास के साथ जुड़े रहें। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जितना भी B.Ed entrance exam का सिलेबस है पूरा सिलेबस मैं कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। पूरी नोट्स आपको बनाना है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित विकल्प में से किसी एक की वर्तनी शुद्ध है तो चयन कीजिए, किस एक की वर्तनी शुद्ध है बताइए सभी लोग। सभी को भाई गुड आफ्टरनून। सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देंगे, बस यही आपका काम है। और क्लास देखना है, रिवीजन करना है। तो वात्सल्य ये आपका शुद्ध है, ठीक है। चलिए निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। इसमें शुद्ध वाक्य का चयन करें।
अब तुम जाओ, अब तुम जाइए, अब तुम जाना, अब तुम जा, ये आपका सही है, अब तुम जाओ, ए वाला आपका बिल्कुल शुद्ध वाक्य है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित वाक्य के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से वाक्य के प्रकार को चिन्हित कीजिए। जैसे यहाँ पे पढ़िए, अगले महीने तक परीक्षा फल आने की संभावना है, इसमें संदेहवाचक या संकेतवाचक या विधिवाचक या इच्छावाचक है, कौन सा है ये आपको बताना है। तो ये जो है संदेहवाचक है, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अकर्मक का विलोम बताइए, अकर्मक का विलोम क्या है? अकर्मक का विलोम क्या है? तो अकर्मक का विलोम है सकर्मक, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित प्रश्न के शब्द युग्म के सही अर्थभेद का चयन कीजिए। जैसे यहाँ पे अब्ज शब्द लिखा हुआ है तो इसका सही अर्थभेद का चयन करना है, ये आपको बताना है इस युग्म के। तो वो है कमल और बादल, ठीक है। सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न का जवाब देंगे। आचार्य विश्वनाथ के अनुसार रस को काव्य की क्या कहा जाता है? शरीर, आत्मा, भेद या भाषा? 66 का जवाब देने का प्रयास करेंगे और पूरी क्लास जरूर देखा करें। और जितने भी मैं क्वेश्चंस करवाता हूँ क्लासेस में, उन सभी प्रश्नों के जवाब आपको देना मस्ट है, ठीक है। हर क्वेश्चन का जवाब जो है जरूर दिया करें आप लोग। तो आचार्य विश्वनाथ के अनुसार रस को काव्य की जो है क्या कहा जाता है? आत्मा कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उपसर्ग में उप का अर्थ क्या है? अभी मैंने बताया था ना, उपसर्ग में उप का अर्थ क्या है? समीप, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तत्सम शब्द का चयन करें इसमें, तत्सम शब्द, तो तत्सम शब्द आपका है ये अर्क, ठीक है। ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, गूंगे का गुड़ मुहावरे का अर्थ क्या है? गूंगे का गुड़ मुहावरे का अर्थ क्या है? गूंगे का गुड़ मुहावरे का अर्थ क्या है? गूंगे का गुड़ मुहावरे का अर्थ है अव्यक्त अनुभव, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सही लोकोक्ति चुनिए इसमें, सही लोकोक्ति चुनिए इसमें। पढ़ते हैं, संत रविदास ना मंदिर जाते थे ना तीर्थ, उनका दृढ़ विश्वास था, यानी कि मन चंगा तो कटौती में गंगा। ऑप्शन इसका डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सच्छास्त्र का शब्द का जो है संधि विच्छेद बताना है आपको। सच्छास्त्र का सही संधि विच्छेद कौन सा है आपको बताना है। तो ये है सतधन शास्त्र है, ठीक है। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए इनमें से किस वर्ग में सभी शब्द पर्याय नहीं है, बताइए किस वर्ग में सभी जो है नहीं है?
जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो ये बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है, इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है। चलिए, किस वर्ग में सही विलोम शब्द नहीं है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे, किस वर्ग में सही विलोम शब्द नहीं है। तो यहाँ पे कदाचार लिखा हुआ है या इसके सामने लिखा हुआ है दुराचार। तो कदाचार का जो विलोम होता है वो सदाचार होता है, तो ये आपका सही नहीं था, ठीक है, बाकी सही है आपके। चलिए, इनमें से जो है उपसर्ग से निर्मित कौन सा शब्द अशुद्ध है? ये वाला आपका अशुद्ध है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन इस क्लास का यहाँ पे देख सकते हैं, इसका जवाब सभी लोग देंगे। इनमें से कौन सा शब्द जो है अव्ययी भाव समास का उदाहरण नहीं है? लास्ट क्वेश्चन का जवाब देंगे सभी लोग। देखिए, दिनों दिन में अव्ययी भाव समास है, यथाक्रम में अव्ययी भाव समास है, हर रोज में अव्ययी भाव समास है, मनमाना में अव्ययी भाव समास नहीं है, इसमें जो है तत्पुरुष समास है, ठीक है, मनमाना में। तो बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके जो हैं हिंदी लैंग्वेज के टॉप 25 क्वेश्चंस। इन 25 क्वेश्चंस में से आपकी जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों तो आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और ये class UP B.Ed entrance exam के लिए, यूपी टेट सीटेट एग्जाम के लिए हेल्पफुल है, तो पूरी क्लास आप लोग जरूर देखा करें। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much.